जय हिंद। देखिए, आप सभी के लिए एमएनएस यानी कि मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में जो नई वैकेंसी है वो ऑफिशियली आउट हो चुकी है। सबसे पहले ही बता देते हैं कि इस वैकेंसी के लिए ओनली जो फीमेल कैंडिडेट हैं वही एलिजिबल हैं, जो मेल कैंडिडेट हैं वो अभी इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। तो यहाँ पर अगर आपने बीएससी नर्सिंग कर रखी है या फिर एमएससी नर्सिंग कर रखी है तो बिल्कुल यहाँ पर जो है इस वैकेंसी के लिए फॉर्म आप अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो आपको हमने बता दी है। इन सब के अलावा जो आपकी एज है वो आपकी मिनिमम 21 और मैक्सिमम 35 साल होनी चाहिए। जो आपकी एज है वो देखिए 25 दिसंबर 1988 से लेकर 26 दिसंबर 2002 के बीच में होनी चाहिए, तभी इस वैकेंसी के लिए जो है आप एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पर अगर हम आपकी Selection process के बारे में बात करें तो सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है, जो कि आपका 14 जनवरी 2024 को होगा और जिसको कंडक्ट करने वाला है एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। यहाँ पर जो आपका एग्जाम है इसमें टोटल आपके तीन सब्जेक्ट रहेंगे। सबसे पहले आपका जो टेक्निकल सब्जेक्ट है नर्सिंग का, इसके बाद इंग्लिश का, और तीसरा जो आपका सेक्शन है वो आपका रहेगा जनरल इंटेलिजेंस का। और आपके एग्जाम में जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। टोटल जो आपका एग्जाम है इसमें से जो क्वालिफाई मार्क्स हैं वो आपके 50% रहेंगे। cut off आपकी अलग से बनेगी, लेकिन जो मिनिमम आपको 50% का स्कोर है वो करना कंपलसरी रहेगा। यदि आप अपना एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो जो आपके नेक्स्ट प्रोसेस रहेगी वो आपका इंटरव्यू है, जो कि आपका दिल्ली में ही कंडक्ट किया जाएगा। और इंटरव्यू अगर आप बिल्कुल कंप्लीट कर लेते हैं तो जो आपको मेडिकल एग्जामिनेशन है उसके लिए भी शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा। जो इंटरव्यू है, जो मेडिकल है, इसमें आपका टाइम लग सकता है लगभग एक वीक का, तो इसके लिए जो आप बिल्कुल तैयार होकर जाइएगा। और यहाँ पर देखिएगा जो आपका एग्ज़ाम है उसको क्वालिफाई करने के बाद जब आप इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं तो यहाँ पर जो आपका ट्रेन का किराया है स्लीपर का वो भी दिया जाएगा। ओके, तो ये कुछ आपकी Selection process की जानकारी है जो कि यहाँ पर आपको बताई गई है। और जब आप सिलेक्ट होते हैं तो आपकी फर्स्ट जो सैलरी रहेगी वो आपके लेफ्टिनेंट के पोस्ट के ऊपर जो सैलरी बनती है वो रहने वाली है। बाद में जो प्रमोशन होता है 3 साल के बाद, 8 साल के बाद, वो यहाँ पर आपको बताया गया है कि किस तरीके से आपका जो सिलेक्शन है वो उसमें प्रमोशन आपका रहने वाला है। और जैसा कि यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं जो एनटीए है उसने भी जो अपना ऑफिशियल नोटिस है इस रिक्रूटमेंट के बारे में वो जारी कर दिया है। और यहाँ पर जो एग्ज़ाम आपका होने वाला है एमसीक्यू बेस्ड रहेगा, जो कि केवल और केवल आपका इंग्लिश में कंडक्ट किया जाएगा और उसमें कोई भी जो नेगेटिव मार्किंग है वो आपकी नहीं रहेगी। यहाँ पर जो फॉर्म आपको फिल करना है 11 दिसंबर 2023 से लेकर और 26 दिसंबर 2023 इन दो डेट के बीच में ही आपको फिल करना होगा, ये बात भी आपको याद रखनी है।
और ये कुछ आपको इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आपके ऑनलाइन form fill up के बारे में। तो ये थी आपकी नई जानकारी आपके जो नर्सिंग ऑफिसर की नई भर्ती है उसके बारे में। उम्मीद है कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे के अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद।